Bharat Jodo Yatra की समापन रैली में Rahul Gandhi ने RSS और BJP पर बड़ा निशाना साधा। उन पर हमला करते हुए Rahul Gandhi ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह को भी टारगेट किया। Rahul Gandhi ने कहा कि उन्होंने हिंसा देखी है, उन्होंने हिंसा सही है। मोदी और अमित शाह ने हिंसा नहीं सही है। BJP और RSS वाले इस दर्द को समझ नहीं सकते हैं, वो डरते हैं। राहुल ने यह भी कहा कि वो नफरत करने वालों को एक मौका देना चाहते हैं कि उनकी सफेद शर्ट को लाल करके दिखाएं। कश्मीर में लोगों ने ग्रेनेड नहीं बल्कि प्यार दिया और परिवार ने भी सिखाया है बिना डरे जीना है।
मैंने सोचा कि जो मुझसे नफरत करते हैं उनको क्यों ना मैं एक मौका दूं कि मेरी सफेद शर्ट का रंग बदल दें, लाल कर दें। क्योंकि मैं, मेरे परिवार ने मुझे सिखाया है, गांधी जी ने मुझे सिखाया है
ये जूस और आइसक्रीम शॉप चलाते हैं और हर महीने तीन लाख तक कमाते हैं। आपको शुरू करना है, इनसे सीखना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।
कि अगर जीना है तो डरे बिना जीना है, नहीं तो जीना नहीं है। तो मैंने मौका दिया, मैंने कहा मैं चार दिन चलूंगा, बदल दो टी शर्ट का रंग, लाल कर दो, देखी जाएगी। मगर जो मैंने सोचा था वही हुआ। jammu kashmir के लोगों ने मुझे हैंड ग्रेनेड नहीं दिया, अपने दिल खोलकर प्यार दिया, गले लगे। मैं हिंसा को समझता हूं, मैंने हिंसा सही है, देखी है। जो हिंसा नहीं सहता है, जिसने हिंसा नहीं देखी है, उसे यह बात समझ नहीं आएगी। जैसे मोदी जी हैं, अमित शाह जी हैं, RSS के लोग हैं, उन्होंने हिंसा नहीं देखी है। डरते हैं, नहीं डरते हैं, देखिए डरते हैं। यहां पे हम चार दिन पैदल चले, मैं आपको गारंटी देके कह सकता हूं कि BJP का कोई नेता, कोई नेता ऐसे नहीं चल सकता है।
और आप, और इसलिए नहीं क्योंकि jammu kashmir के लोग, इसलिए नहीं क्योंकि jammu kashmir के लोग उनको चलने नहीं देंगे, इसलिए क्योंकि वो डरते हैं।
133 दिन तक चली 4080 किलोमीटर का सफर तय करते हुए bharat jodo yatra अब अपने समापन की ओर बढ़ी और समापन भाषण में Rahul Gandhi ने मोदी, शाह और डोभाल पर भी अटैक किया। Rahul Gandhi ने कहा कि मोदी, शाह और डोभाल मेरी बात को नहीं समझ सकते क्योंकि वो हिंसा फैलाते हैं।
ये बात प्रधानमंत्री को नहीं समझ आएगी, ये बात अमित शाह जी को नहीं समझ आएगी, ये बात डोभाल जी को भी नहीं समझ आएगी, मगर ये बात कश्मीर के लोगों को समझ आएगी, ये बात सीआरपीएफ के लोगों को समझ आएगी, ये बात आर्मी के लोगों को समझ आएगी, उनके परिवार को, परिवारों को समझ आएगी। तो मेरे, उन्होंने मुझे कहा, नाम ओंगमू है उसका, उसने कहा दादी को गोली लग गई, दादी को गोली लग गई। और फिर मुझे गाड़ी में वापस ले गए, प्रियंका को मैंने स्कूल से उठाया, मैं वापस गए। और फिर मैंने वो जगह देखी जहां मेरी दादी का खून था। पापा आए, माँ आई, माँ बिल्कुल हिल गई थी, बोल नहीं पा रही थी। आ, हाँ, फिर, फिर क्या हुआ? तो जब जो हम लोग हैं जिन्होंने हिंसा देखी है, ये जो है ना, ये इसको हम बिल्कुल दूसरी तरीके से देखते हैं। ये आप सबके लिए टेलीफोन है, ये हमारे लिए सिर्फ टेलीफोन नहीं है। उसके बाद 6-7 साल बाद मैं अमेरिका में था, और फिर से टेलीफोन आया। 21 में टेलीफोन आया। जैसे बहुत सारे, जैसे जो पुलवामा में पुलवामा में हमारे सैनिक मरे थे, उनके घर टेलीफोन आया होगा। हजारों कश्मीरी लोगों के घर टेलीफोन आया होगा। सेना के परिवारों को टेलीफोन आया होगा। वैसा ही टेलीफोन आया।
ये जूस और आइसक्रीम शॉप चलाते हैं और हर महीने तीन लाख तक कमाते हैं। आपको शुरू करना है, इनसे सीखना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।
पिता के एक दोस्त थे, उन्होंने मुझे फ़ोन कहा, किया और कहा, राहुल बुरी खबर है। मैंने उनसे कहा, मैं जानता हूँ पापा मर गए। कहते हैं हाँ। मैंने कहा धन्यवाद, फ़ोन रख दिया। तो मेरा कहना है, मेरा कहना है, जो हिंसा करवाता है, जैसे मोदी जी हैं, अमित शाह जी हैं, अजीत डोभाल जी हैं, RSS के लोग हैं, वो इस बात को समझ नहीं सकते हैं, वो दर्द को समझ नहीं सकते हैं। हम समझ सकते हैं।
भारी बर्फबारी के बीच Rahul Gandhi की Bharat Jodo Yatra srinagar में खत्म हो गई। ये 145 दिन पहले 7 सितंबर को कन्याकुमारी से शुरू हुई थी। क्लोजिंग सेरेमनी के दौरान शेर कश्मीर क्रिकेट स्टेडियम में रैली रखी गई। इसमें Rahul Gandhi के अलावा priyanka gandhi, महबूबा मुफ्ती, उमर अब्दुल्ला और मल्लिकार्जुन खड़गे ने स्पीच दी।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें IndiaTV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।